हेलो विद्यार्थियों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Raghav sir science में। आज हम कक्षा टेंथ विषय विज्ञान के अध्याय छः जैव प्रक्रम पर आधारित ज्ञान बोध वाले प्रश्नों को समझेंगे। आज का हमारा प्रश्न है,
गैसों के विनिमय के लिए मानव फुफ्फुस में अधिकतम क्षेत्रफल को कैसे अभिकल्पित किया है, अथवा गैसों के अधिकतम विनिमय के लिए कूपिकाएं किस प्रकार अभिकल्पित हैं। अर्थात इस प्रश्न में हमें यह समझाना है कि फेफड़ों में अधिक से अधिक गैसीय विनिमय हो सके, इसके लिए हमारे फेफड़ों में क्या विशेषताएं पाई जाती हैं, या हमारे फेफड़ों में मिलने वाली कूपिकाओं में ही गैसीय विनिमय क्यों होता है। तो चलिए हम शुरुआत करते हैं गैसीय विनिमय से। गैसीय विनिमय अर्थात वायुमंडलीय वायु में से ऑक्सीजन का खून में जाना और खून में से CO2 का वायुमंडलीय वायु में जाना, यह क्रिया गैस विनिमय कहलाती है। यह क्रिया हमारे फेफड़ों के अंदर जिस स्थान पर होती है उसे हम कूपिकाएं कहते हैं, एल्वियोलाई। यहाँ चित्र में आपको दिखाया जा रहा है, ये कूपिकाएं हैं। कूपिकाओं के अंदर वायु, जब हम सांस लेते हैं तो कूपिकाओं के अंदर वायु, ऑक्सीजन युक्त वायु आ जाती है। ये ऑक्सीजन हमारे खून में पहुंच जाती है और कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकल जाती है। तो कूपिकाओं के सतह पर रुधिर और वायुमंडलीय वायु के मध्य गैसों का आदान प्रदान हो रहा है। अशुद्ध रुधिर में से कार्बन डाइऑक्साइड निकलकर कूपिकाओं में आ रही है और कूपिकाओं में से ऑक्सीजन रुधिर में जाकर घुल रही है। इस प्रकार हमारा अशुद्ध रुधिर शुद्ध रुधिर में बदल जाता है। तो गैसीय विनिमय कूपिकाओं में होता है। अधिक से अधिक गैसीय विनिमय हो, अधिक से अधिक ऑक्सीजन हमारे रुधिर में जाए, इसके लिए हमारे फेफड़ों में कूपिकाओं की संख्या का अधिक होना चाहिए। इसीलिए हमारे फेफड़े स्पंजी होते हैं और हमारे फेफड़ों में ऐसी कूपिकाएं बहुत अधिक संख्या में पाई जाती हैं। वक्षी गुहा में स्थित हमारे एक जोड़ी फेफड़ों को अगर हम देखें तो इन फेफड़ों के अंदर श्वसन नलिकाओं और कूपिकाओं का घना जाल है। इन्हीं के कारण हमारे फेफड़े स्पंजी होते हैं और इतनी अधिक कूपिकाओं के कारण फेफड़ों के अंदर श्वसन सतह का क्षेत्रफल बढ़ जाता है। श्वसन सतह का क्षेत्रफल बढ़ जाता है तो आसानी से रुधिर और वायु के मध्य ऑक्सीजन और CO2 का आदान प्रदान हो जाता है, जिसे हम गैसीय विनिमय कहते हैं। तो गैसीय विनिमय कहां पर हो रहा है? कूपिकाओं में हो रहा है। फेफड़ों के अंदर अधिक से अधिक गैसीय विनिमय हो, इसके लिए फेफड़ों में कूपिकाएं अधिक होना चाहिए। तो हमारे फेफड़े स्पंजी होते हैं, उनमें कूपिकाएं या एल्वियोलाई बहुत अधिक संख्या में पाई जाती हैं। इस प्रकार कूपिकाओं के कारण फेफड़ों की सतह का क्षेत्रफल बढ़ जाता है और आसानी से गैसीय विनिमय हो जाता है। इसलिए हमारे फेफड़ों को गैसीय विनिमय के लिए चुना गया है, अभिकल्पित किया गया है। यह गैसीय विनिमय की क्रिया इसलिए हमारी कूपिकाओं में होती है।
उम्मीद है आपको यह वीडियो बहुत पसंद आया होगा। इसे अधिक से अधिक लाइक तथा शेयर कीजिए तथा ऐसे अन्य शिक्षास्प्रद वीडियो को देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।